Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यदि आप कल वाली वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वो वीडियो ज़रूर देखें। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे संविधान क्या है और संविधान से संबंधित जो जो प्रश्न एग्जाम में आते हैं और भारतीय राजव्यवस्था से संबंधित हर एक टॉपिक पे आपको वीडियो मिलेगी, जैसे कि राष्ट्रपति, संसद, प्रधानमंत्री, सभी पे टॉपिक वाइज वीडियो मिलेगी आपको। तो आइए हम लोग आज की वीडियो शुरू करें। तो जैसा कि शुरुआत है, संविधान क्या है, तो दोस्तों लिखा हुआ है, यह लिखित और मौलिक दस्तावेज होता है जिसके आधार पर किसी भी देश की शासन व्यवस्था संचालित की जाती है। यानी कि संविधान उसे कहते हैं जिससे किसी देश की शासन व्यवस्था को संचालित की जाती है, लॉ एंड ऑर्डर को। ओके, उसी को हम लोग संविधान कहते हैं। ओके, चलिए अब हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर एक क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर एक है, भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव कब किया गया? तो दोस्तों, भारत में जब भारत में जब भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो गई थी 1942 में, उसके बाद उसके बाद जब ब्रिटेन में एक जो है नई सरकार बनी 1945 में, क्लेमेंट एटली प्रधानमंत्री बने। ओके, तो वो क्लेमेंट एटली जो है अपने मंत्री मंडल से, मतलब अपने कैबिनेट से तीन व्यक्ति को भारत भेजे कि भारत को आज़ादी कैसे दिलाया जाए और इसकी प्रक्रिया क्या हो और भारत भारत में एक संविधान का निर्माण कैसे किया जाए। ओके, तो वो जो तीन मेंबर जो थे कैबिनेट के, वो भारत आए और उसके बाद यहाँ पे संविधान बनाने के लिए जो भी संविधान सभा था, इसका भाष, ये आप जो है एक सामान्य भाषा में समझिए कि अभी का जो संसद है, ओके, अभी का जो संसद है, सी मतलब जो है इसी को संविधान सभा कहा जाता था। ओके, तो अभी जैसे लोकसभा है, राज्यसभा है, ओके, तो आप एक तरह से ये समझिए कि वो संविधान सभा था और उसी के सदस्यों का चुनाव होना था जो कि संविधान बनाते, सभी सदस्य मिलके संविधान बनाते, उसका चुनाव होना था। ओके, वो भारतीय जनता के द्वारा होता नहीं, जो भारत के हरेक जो भी राज्य में विधानसभा था उसमें जो है मतलब उसमें होता, और जो भी राजा थे वो भी मनोनीत करते। ओके, तो आइए हम लोग उसके बारे में आगे पढ़ेंगे। तो वो कैबिनेट मिशन जो आया वो क्लेमेंट एटली के मंत्रिमंडल के मंत्रिमंडल के तीन सदस्य जो भारत आए और बताए कि कैसे चुनाव यहाँ पे हो, क्या हो और वो चुनाव कब किया गया, तो इसका सही आंसर होगा कब? जुलाई 1946 में। कब? जुलाई 1946 में चुनाव संपन्न हुआ। ओके, और ये चुनाव जो हुआ था आपका हरेक राज्य के विधानसभा में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? ये हरेक राज्य के विधानसभा में हुआ था। संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव हरेक राज्य के विधानसभा में हुआ था। ओके, चलिए इससे संबंधित अगला प्रश्न हम लोग देखें। क्वेश्चन नंबर दो है, भारतीय संविधान को किस समिति किस समिति आयोग के सिफारिश पर बनाया गया? तो दोस्तों जैसा कि अभी हम लोग समझे, कैबिनेट मिशन वो क्लीमेंट एटली के मंत्रिमंडल, क्लेमेंट एटली कौन थे? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। कब? 1945 में बने थे। ओके, और ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। ये अपने कैबिनेट से तीन आदमी को भारत भेजे थे, इसीलिए इसका इस मिशन पे कि भारत में जाइए और भारत को कैसे आज़ाद किया जाए और वहाँ पे संविधान का निर्माण कैसे किया जाए, इसको आप देखिए और एक जो है ड्राफ्ट तैयार कीजिए। इसीलिए उस, उसको कैबिनेट मिशन कहा जाता है। कैबिनेट को हिंदी में कहते हैं मंत्रिमंडल भी, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? मंत्रिमंडल मिशन या फिर कैबिनेट मिशन। ओके, चलिए देखें क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर है तीन, कैबिनेट मिशन मंत्रिमंडल मिशन में कुल कितने सदस्य थे? तो अभी हम लोग पढ़े हैं कि क्लेमेंट एटली के मंत्रिमंडल से तीन सदस्य भारत आए। वो प्रधानमंत्री जो थे वो भेजे अपने मंत्रिमंडल से। कितने? तीन सदस्य। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, तीन इसका हो जाएगा आंसर। ओके, अब हम लोग आगे देखें। चलिए, अब कैबिनेट मिशन के जो सदस्य थे कितने थे? तीन थे। तो आइए हम लोग देखें कौन-कौन थे। तो दोस्तों उसमें जो है उसमें थे पैथिक लॉरेंस थे, पैथिक लॉरेंस ये थे। ओके, उसमें वो जो है उसमें थे आपका ए, ए बी अलेक्जेंडर ये भी थे। उसमें आपका थे स्टेफर्ड क्रिप्स, तीन। हम लोग पढ़े हैं कितना? तीन। तो उसमें थे पैथिक लॉरेंस थे, ए बी अलेक्जेंडर थे और स्टेफर्ड क्रिप्स थे। उसमें बेवेल सदस्य नहीं थे। ओके, आइए और अब हम लोग देखें क्या ये कैबिनेट मिशन का अध्यक्ष था कौन। ये तीनों में एक आदमी अध्यक्ष था और दो उसका क्या था, मेंबर था। ओके, तो उसमें तीनों में जो है अध्यक्ष था कौन? पैथिक लॉरेंस था अध्यक्ष। ओके, और ए बी अलेक्जेंडर और स्टेफर्ड क्रिप्स जो थे इसके क्या थे? मेंबर थे। ओके, तो आपको जब मतलब ये आएगा कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष थे कौन, तो इसका आंसर होगा कौन? पैथिक लॉरेंस इसका होगा अध्यक्ष। अब आइए, अब हम लोग समझें बेबेल था कौन। तो समय जो है उस समय जब कैबिनेट मिशन, जब यहाँ पे संविधान बन रहा था, उस समय भारत में वाइसराय था कौन? उस समय भारत का वाइसराय था कौन? लॉर्ड बेवेल था। ओके, आइए, और वहाँ पे जो है इंग्लैंड में, ब्रिटेन में था कौन प्रधानमंत्री? ब्रिटेन में प्रधानमंत्री था एटली, क्लेमेंट एटली था। ओके, आइए हम लोग आगे देखें क्वेश्चन नंबर पाँच। कैबिनेट मिशन को भारत भेजने वाला ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो अभी हम लोग पढ़े हैं कौन? क्लेमेंट एटली। ओके, साफ साफ है। आइए आगे देखें क्वेश्चन नंबर छः। छः है, संविधान सभा का स्थापना कब हुआ? चुनाव कब हुआ था? जुलाई 1946 में। और इसका स्थापना हो कब हुआ? 6 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा का गठन जो हुआ, वो स्थापना जो हुआ, वो आपका हुआ कब? 6 दिसंबर 1946 को। ओके, आइए आगे देखें क्वेश्चन नंबर सात। इसमें है संविधान सभा का पहली बैठक कब हुई? तो स्थापना हुआ कब? 6 दिसंबर 1946 को स्थापना हुआ। उसके बाद जब स्थापना होगा उसके बाद तो बैठक होगा, गठन होगा, उसके बाद बैठक होगा। तो बैठक जो हुआ, पहली बैठक हुआ था कब? 9 दिसंबर 1946 को। ओके, और इसी दिन पहली बैठक के दिन ही इसका मतलब अब यहाँ पे समझिए, जो सदस्य हैं, तो में जो है मतलब इसमें से अध्यक्ष तो होगा ना एक आदमी। जब तक किसी सभा का एक आदमी अध्यक्ष ना हो तो वो फिर सभा चलेगी कैसे? तो इसीलिए उस दिन संविधान सभा को चलाने के लिए एक टेम्परोरी अध्यक्ष बनाया गया। उनका नाम था सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि बिहार के ही थे। उनका था नाम सच्चिदानंद सिन्हा। तो एग्ज़ाम में आता है ये भी क्वेश्चन कि संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो उनका होगा नाम सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा के पहले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तब भी इनका ही होगा नाम। सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अध्यक्ष कब चुना गया? तो इसी दिन। किस दिन? पहली बैठक के दिन। ओके, आइए हम लोग आगे देखें। क्वेश्चन नंबर आठ, संविधान संविधान सभा का पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो अभी हम लोग पढ़े हैं, पहली बैठक की अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा किए थे, जो एक अस्थायी अध्यक्ष थे, टेम्पोररी थे। ओके, उस दिन अस्थायी अध्यक्ष नहीं कोई बना था, इसलिए संविधान सभा को चलाने के लिए एक टेम्पोररी अध्यक्ष का चुनाव किया गया था। तो उनका था नाम सच्चिदानंद सिन्हा। ओके, आइए हम लोग आगे देखें। और वो डेट था कौन सा? 9 दिसंबर 1946। ओके, आइए हम लोग अब देखें आगे क्वेश्चन नंबर 9, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कब चुना गया? पहली बैठक हुई कब? 9 दिसंबर को। ओके, उसके बाद उसके दो दिन के बाद यानी कि 11 दिसंबर को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया। ओके, और इसी दिन एक, एक जो है वो उपाध्यक्ष, एक अध्यक्ष हुआ तो एक उपाध्यक्ष, ओके, इसका भी हुआ था चुनाव। उनका क्या नाम था? H C Mukherjee. H C मुखर्जी, यानी कि हिरेन चंद्र मुखर्जी, यानी कि संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष हिरेन चंद्र मुखर्जी थे। H C Mukherjee, Hiren Chandra Mukherjee. Okay, चलिए आइए अब हम लोग आगे देखें क्वेश्चन नंबर दस। संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव हुआ था, कैसे हुआ था? प्रत्यक्ष, यानी कि जनता के द्वारा नहीं, अप्रत्यक्ष, हाँ अप्रत्यक्ष हुआ था जनमत संग्रह के द्वारा, ये एक ही है, जनमत संग्रह के द्वारा नहीं, इनमें से कोई नहीं, ये हटाइए। इसका आंसर होगा अप्रत्यक्ष, यानी कि ये संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव जो है अप्रत्यक्ष रूप से जो है राज्य के विधान सभाओं में हुआ था। कहाँ हुआ था? प्रत्येक राज्य के विधान सभाओं में संविधान सभा के जो है सदस्यों का चुनाव हुआ था और जो भी राजा लोग थे वो भी मनोनीत किए थे। इससे संबंधित जो भी प्रश्न हैं अभी और हैं संविधान से संबंधित, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। यदि अच्छा लगा होगा तो लाइक करें और सब्सक्राइब भी कर लें। और आप संविधान से संबंधित और भारतीय राजव्यवस्था से संबंधित हर एक टॉपिक पे आपको वीडियो मिलेगा और आपको जो है एग्ज़ाम में बहुत हेल्पफुल होगा। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं और फिर से मिलेंगे एक एक अच्छी सी जो है नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।